Hello and welcome to all. आज हम देखते हैं इतिहास की प्रमुख घटनाएं और इसके बाद फिर जानेंगे अंतरिक्ष कार्यक्रम और भारत से रिलेटेड क्वेश्चन देखेंगे और फिर लास्ट में टॉपिक कवर करेंगे भारतीय रक्षा प्रौद्योगिकी के बारे में। तो चलो देखते हैं, पहले हम लोग देखेंगे इतिहास की प्रमुख घटनाएं। भारत में आर्यों का आगमन कब हुआ था? तो 1500 ईसा पूर्व में हुआ था। महावीर का जन्म 540 ईसा पूर्व में और महावीर का निर्माण जो कि चार सौ अड़सठ ईसा पूर्व में हुआ था। गौतम बुद्ध का जन्म पाँच तिरसठ ईसा पूर्व और गौतम बुद्ध का महापरिनिर्वाण चार सौ तिरासी ईसा पूर्व। चलो और देखते हैं, सभी से रिलेटेड जानेंगे सन। और सिकंदर का भारत आक्रमण 326 से लेकर 325 ईसा पूर्व। अशोक द्वारा कलिंग पर विजय दो सौ इकसठ ईसा पूर्व। विक्रम संवत का आरंभ कब हुआ था? तो अट्ठावन ईसा पूर्व। शक संवत का आरंभ अठहत्तर ईसा पूर्व ईस्वी में, अठहत्तर ईस्वी में है। और देखो अब इस पहले क्या चल रहा था, ईसा पूर्व, अब फिर चल रहा है ईस्वी, ठीक है ना। यहाँ अठहत्तर शक संवत का आरंभ अठहत्तर ईस्वी। अब देखेंगे हिजरी, देखिए हिजरी जानते होंगे, हिजरी संवत का आरंभ 622 ईस्वी में और फाहन की भारत यात्रा 405 ईस्वी से लेकर ग्यारह ईस्वी तक। और चलेंगे 411, ठीक है ना। अच्छा, हर्षवर्धन का शासनकाल कब हुआ था? छह सौ छह, छह सौ सैतालीस ईस्वी पर हुआ था। अच्छा, हेन सांग भारत यात्रा 630 ईस्वी में, सोमनाथ मंदिर का आक्रमण 1025 ईस्वी पर हुआ था। अच्छा, तराइन का युद्ध, सोमनाथ का मंदिर का युद्ध कब हुआ था? 1025, याद रखें अक्सर एग्जाम में आता है, ठीक है ना, जो कि इंपॉर्टेंट है क्वेश्चन ये, और लोग हल्के में ले लेते हैं, भूल जाते हैं। और जितने यहाँ से क्वेश्चन इतने बढ़ रहे हैं सभी अक्सर एग्जाम में आते हैं ये क्वेश्चन। देखिए सोमनाथ का हो गया, तराइन का देखिए, तराइन का प्रथम युद्ध ग्यारह सौ इक्यानवे ईस्वी में हुआ था और तराइन का दूसरा युद्ध ग्यारह सौ बानवे ईस्वी में, गुलाम वंश की स्थापना बारह सौ छह ईस्वी और वास्को डी गामा भारत आगमन कब हुआ था? चौदह सौ अट्ठानवे ईस्वी में। और पानीपत का प्रथम युद्ध, देखिए जितने क्वेश्चन हैं सभी बहुत आसान अच्छे हैं। पानीपत का प्रथम युद्ध पंद्रह सौ छब्बीस ईस्वी में हुआ था, ठीक है, बाबर और इब्राहिम लोदी। और हमने इतिहास में, हिस्ट्री में काफ़ी बेसिक में डिस्कस किया था। आज काफ़ी क्वेश्चन वन लाइनर के लगे हुए हैं, आज सिर्फ क्वेश्चन पर ही डिस्कस करेंगे, अदर पर नहीं डिस्कस करेंगे। और हम पिछले वीडियो में पढ़ा चुके हैं, जाकर देख सकते हैं। पानीपत का दूसरा युद्ध मतलब द्वितीय युद्ध कब हुआ था? पंद्रह सौ छप्पन ईस्वी पर हुआ था। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। और पानीपत का तीसरा युद्ध सत्रह सौ इकसठ ईस्वी में। और अकबर का राज्यरोहण पंद्रह सौ छप्पन ईस्वी पर हुआ था। और हल्दी घाटी का पंद्रह सौ छिहत्तर ईस्वी में, बहुत आता है एग्जाम में, अभी police में ही आया था एक क्वेश्चन ये वाला, और देखते रहें। अच्छा, दीन ए इलाही धर्म की स्थापना पंद्रह सौ बयासी ईस्वी में, प्लासी का युद्ध सत्रह सौ सत्तावन ईस्वी में, बक्सर का युद्ध सत्रह सौ चौंसठ ईस्वी में, बंगाल का स्थायी बंदोबस्त सत्रह सौ तिरानवे ईस्वी में, बंगाल का प्रथम विभाजन उन्नीस सौ पाँच ईस्वी में। तो दोस्तों याद हुआ होगा। अब चलते हैं हम लोग कहाँ पर, नेक्स्ट। बक्सर का जान लिया है, बंगाल का भी हो गया। अब देखते हैं मुस्लिम लीग की स्थापना उन्नीस सौ छह ईस्वी में हुआ था। मार्ले मिंटो सुधार उन्नीस सौ नौ ईस्वी में। प्रथम विश्व युद्ध उन्नीस सौ चौदह से अठारह तक ईस्वी तक, ठीक है, उन्नीस सौ चौदह से उन्नीस सौ अठारह तक प्रथम विश्व युद्ध चला था और काफ़ी समस्याएं हो गई थी काफ़ी। और चलेंगे। अच्छा, दूसरा द्वितीय विश्व द्वितीय विश्व युद्ध उन्नीस सौ उनतालीस से उन्नीस सौ पैंतालीस ईस्वी तक हुआ था। तो जब युद्ध होते हैं ना तो बहुत अकाल पड़ जाता है, तो काफ़ी समस्याएं हो जाती हैं। अच्छा, असहयोग आंदोलन उन्नीस सौ बीस से उन्नीस सौ बाईस तक ईस्वी है। साइमन कमीशन का आगमन जानेंगे उन्नीस सौ अट्ठाईस ईस्वी। अब हम लोग चलते हैं नेक्स्ट। कम समय में ज़्यादा क्वेश्चन कवर करने की कोशिश करते हैं, तो ज़रूर वीडियो देखें और मैथ का वीडियो देखें। और R S Agarwal video daily start हो गया है और आर एस अग्रवाल बुक ख़त्म करेंगे हम। और जो कि पहला चैप्टर हमने पढ़ाया हुआ है प्रॉफिट एंड लॉस का, तो इस तीन से चार वीडियो में हम कवर करेंगे, एग्जाम्पल से लेकर एक्सरसाइज तक पूरा प्रयास करेंगे और हो सकेगा एक्सरसाइज बी भी कवर करेंगे। पहले एक्सरसाइज ए कवर किया करेंगे और इसके बाद जब पूरा हो जाएगा फिर बी पर कंप्लीट करेंगे। तो देखते रहें। और मैथ का वीडियो डेली मिलेगा, आज ही मैथ का वीडियो अपलोड हुआ है तो डेली वीडियो मिलेगा। लगभग थर्टी क्वेश्चन होंगे और थर्टीज मिनट देंगे, समय ज़्यादा नहीं लेंगे। तो देखते हैं और और हाँ, कॉन्सेप्ट मैथ आप एक बार देखोगे तो पता चलेगा कैसी मैथ है, और बहुत शॉर्ट मेथड में हमने सिखाया है, जो कि लास्ट ही लॉजिक जो एग्ज़ाम में सिर्फ देखते ही आंसर क्लिक कर पाओगे। तो देखते हैं गांधी इरविन समझौता 1931, दांडी मार्च 1930 है और साइमन कमीशन आगमन 1928 है। तो याद रखें लगातार क्वेश्चन है ये वाले। दांडी मार्च जरूर याद रखें 1930 है, ठीक है। और गांधी इरविन 1931 और कैबिनेट मिशन का आगमन 1946 और महात्मा गांधी का हत्या 1948 किसने किया था? नाथूराम गोडसे ने। और देखेंगे चीन, चीन का भारत पर आक्रमण उन्नीस सौ बासठ ईस्वी में। और देखें क्या 1930, 30 जनवरी को हुआ था, ठीक है ना, कौन सा ये वाला, ठीक है, 30 जनवरी को ही 1948 महात्मा गांधी की हत्या किया था नाथूराम गोडसे ने। अच्छा, भारत और पाकिस्तान का युद्ध जान लेते हैं, पहले चीन का जान लेते हैं अच्छे से। देखिए चीन का भारत पर आक्रमण उन्नीस सौ बासठ ईस्वी में हुआ था काफ़ी। और देख लेते हैं भारत और पाकिस्तान का युद्ध उन्नीस सौ पैंसठ ईस्वी में और ताशकंद समझौता उन्नीस सौ छियासठ ईस्वी में। तो देखते हैं और नेक्स्ट जान लेते हैं ताली कोटा का युद्ध पंद्रह सौ पैंसठ ईस्वी और प्रथम आंग्ल मैसूर युद्ध सत्रह सौ सड़सठ से उनहत्तर ईस्वी तक, मैसूर युद्ध सत्रह सौ अस्सी से चौरासी, तीसरा आंग्ल मैसूर युद्ध जो कि सत्रह सौ नब्बे से बानवे ईस्वी, चतुर्थ आंग्ल मैसूर युद्ध सत्रह सौ निन्यानवे ईस्वी और कारगिल युद्ध उन्नीस सौ निन्यानवे ईस्वी, कारगिल युद्ध, कारगिल युद्ध, ठीक है। और चलते हैं अगला देखेंगे प्रथम गोलमेज सम्मेलन। देखिए जितने ही बैटल युद्ध से जितने क्वेश्चन बने हुए हैं, ठीक है, वो सारे क्वेश्चन हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे और इससे रिलेटेड कहीं क्वेश्चन आप लोगों को भड़कने की ज़रूरत नहीं है, तो जो कि इस वीडियो को ज़रूर देखें। तो चलते हैं हम लोग, समय को भी देखना है। तो दूसरा प्रथम गोलमेज तीस है, उन्नीस सौ तीस है, और दूसरा गोलमेज उन्नीस सौ इकतीस है, और तीसरा बत्तीस है उन्नीस सौ, और क्रिप्स मिशन का आगमन उन्नीस सौ बयालीस है। देखिए गोलमेज जो हुआ था पहला, दूसरा, तीसरा उन्नीस सौ तीस, इकतीस, बत्तीस, ठीक, याद हुआ ना, याद भी हो गया होगा, रिपीट भी कर देते हैं। क्रिप्स मिशन का आगमन उन्नीस सौ बयालीस ईस्वी में हुआ था और चीनी क्रांति जो कि उन्नीस सौ ग्यारह ईस्वी पर हुआ था, चीनी क्रांति। अच्छा, फ्रांसीसी की क्रांति, फ्रांसीसी की बात करेंगे तो सत्रह सौ नवासी ईस्वी और रूसी क्रांति सत्रह उन्नीस सौ सत्रह ईस्वी में हुआ था।
तो अब युद्ध से क्वेश्चन जितने बने वो समाप्त हो चुके हैं। अब हम लोग जान लेते हैं, थोड़ा सा देख लेते हैं घटनाएं के बारे में, तो जान लिया है। अब अच्छा अंतरिक्ष के बारे में थोड़ा जान लेते हैं, ठीक है। अंतरिक्ष युग का श्री गणेश कब प्रारंभ हुआ था? शुरू हुआ था, मतलब कि श्री गणेश किया गया था उन्नीस सौ सत्तावन ईस्वी से। अच्छा, अंतरिक्ष कार्यक्रम शुरू उन्नीस सौ बासठ से हुआ था, ठीक है। अच्छा, अंतरिक्ष विभाग या आयोग की स्थापना उन्नीस सौ बहत्तर। अच्छा हाँ, very very good, very very, इसको याद रखें भाई साहब। पीएसएलवी का पूर्ण रूप बहुत आता है एग्जाम में, पोलर सैटेलाइट लॉन्च व्हीकल, जो कि बताएं में यही क्वेश्चन आया था, एयर फोर्स हो गया और police हो गया, ये क्वेश्चन बहुत अक्सर एग्जाम में आता है, तो दोस्तों जरूर याद रखें। अब जान लेते हैं जैसे कि अंतरिक्ष अंतरिक्ष कार्यक्रम जनक पिता किसे कहा जाता है? डॉक्टर विक्रम साराभाई को। तो हमने पिछले वीडियो में भी इस महात्मा गांधी वाले वीडियो हमने डिस्कस किया था, ठीक है ना। तो आज सिर्फ यही क्वेश्चन जानेंगे सिर्फ। और भारतीय मिसाइल प्रक्षेपास्त्र कार्यक्रम का जनक डॉक्टर एपीजे अब्दुल अब्दुल कलाम थे। और अंतरिक्ष अनुसंधान इसरो की स्थापना उन्नीस सौ उनहत्तर ईस्वी में, जो कि मुख्यालय कहाँ है? बेंगलोर है। और अंतरिक्ष में प्रथम जानवर लाइका, जो कि लाइका है कुतिया बोलते हैं। अंतरिक्ष में पहुंचने वाला प्रथम व्यक्ति जो कि मेजर यूरी गागरिन सोवियत संघ के हैं और उन्नीस सौ इकसठ ईस्वी पर। अंतरिक्ष में जाने वाली प्रथम महिला वेलेंटीना है, जो कि तेरेस्कोवा सोवियत संघ के हैं उन्नीस सौ तिरसठ ईस्वी में। और अंतरिक्ष तैरने वाला प्रथम व्यक्ति ओलेक्सी लियोनोव सोवियत संघ उन्नीस सौ पैंसठ ईस्वी में। अंतरिक्ष में तैरने वाले प्रथम महिला जो कि स्वेतलाना है, जो कि सभी। नेक्स्ट, अंतरिक्ष में प्रथम एशियाई फाम तुआनपे। अंतरिक्ष में जाने वाला प्रथम भारतीय कौन था? तो भारतीय जरूर याद रखें स्क्वाड्रन लीडर राकेश शर्मा है, जो कि तीन अप्रैल उन्नीस सौ चौरासी ईस्वी। तो चलो और देख लेते हैं जो इम्पोर्टेंट वही क्वेश्चन डिस्कस करेंगे। अच्छा, अंतरिक्ष में प्रवेश करने वाली प्रथम भारतीय महिला कल्पना चावला है, जो कि हरियाणा की थी उन्नीस सौ सत्तानवे ईस्वी में। अच्छा, अंतरिक्ष समय तक अंतरिक्ष में रहने वाली महिला सुनीता विलियम्स थे। अब हम लोग चलेंगे नेक्स्ट और हाँ देख लेते हैं जो आते हैं एग्जाम में, और फालतू क्वेश्चन नहीं डिस्कस करेंगे तो समय को भी देखना पड़ता है। चंद्रमा पर पैर रखने वाला प्रथम व्यक्ति कौन था? नील आर्मस्ट्रांग, जो कि अमेरिका उन्नीस सौ इक्कीस जुलाई उन्नीस सौ उनहत्तर ईस्वी में, ठीक है ना। नील आर्मस्ट्रांग चंद्रमा पर, बहुत अच्छा क्वेश्चन है। चंद्रमा पर मानव को पहुंचने वाला प्रथम अंतरिक्ष यान अपोलो था जो कि अपोलो 11। और चंद्रमा पर मानव भेजने वाला प्रथम देश संयुक्त राज्य अमेरिका। तो अमेरिका ही एक ऐसा देश है जो कि काफ़ी ट्रायल करता रहता है। भारत प्रथम अंतरिक्ष पर्यटक डेनिको टीटो है यूएसए के। डेनिस महिला, पहली महिला अंतरिक्ष पर्यटक हमसे है अंसारी है। प्रथम अंतरिक्ष शटल कोलंबिया के यूएसए के हैं। मंगल पर उतरने वाला प्रथम यान वाइकिंग है, वाइकिंग वन। अंतरिक्ष में प्रक्षेपित प्रथम उपग्रह है स्पुतनिक सोवियत संघ द्वारा उन्नीस सौ सत्तावन ईस्वी। और क्वेश्चन याद रखें। अच्छा, एक और ये जो क्वेश्चन जान लेते हैं, राष्ट्रीय सुदूर संवेदी एजेंसी कहाँ है? हैदराबाद है। और भारतीय संवेदी संस्थान देहरादून है। विक्रम साराभाई अंतरिक्ष केंद्र त्रिवेंद्रम है। और ये वाला अच्छा क्वेश्चन है, ठीक है। और सतीश धवन अंतरिक्ष केंद्र सार जो कि स्थित है हरिकोटा, जो कि कहाँ पर पड़ता है? आंध्र प्रदेश। अच्छा, भारत का अच्छा स्पेस एप्लीकेशन सेंटर कहाँ है? अहमदाबाद है। भारत का पहला पहला मौसम उपग्रह है जो कि मैटसेट है। भारत का प्रथम कृत्रिम उपग्रह रोहिणी है। भारत का प्रथम संचार उपग्रह एप्पल है। भारत के प्रथम चंद्र मिशन का नाम चंद्रयान है, ठीक है ना। तो याद रखें, क्वेश्चन इतने कंप्लीट हुए हैं। अब हम लोग डिस्कस नहीं करेंगे, अब बस एक दो क्वेश्चन ऐसे डिस्कस कर लेते हैं। अच्छा, जो इम्पोर्टेंट वही डिस्कस करते हैं, ठीक है। फर्स्ट एक दो तीन चार क्वेश्चन लगभग। तो जैसे कि रक्षा प्रौद्योगिकी, भारतीय रक्षा, देखो डीआरडीओ की स्थापना कब हुई थी? उन्नीस सौ अट्ठावन ईस्वी में हुई थी, जो कि डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम अध्यक्षता को की गई थी, में की गई थी। याद रखें डीआरडीओ के एक उन्नीस सौ अट्ठावन डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम। अच्छा, डीआरडीओ का मुख्य कार्य क्या था? रक्षा का संदर्भ अनुसंधान, डिजाइन, विकार संचालित करना होता हुआ करता था। और देख लेते हैं और नेक्स्ट और देख लेते हैं। अच्छा हाँ, इसके देख लेते हैं। सी एस I R के अंतरिक्ष भारत का प्रधानमंत्री होता है। और पृथ्वी जमीन से जमीन पर मार करने वाला मारक क्षमता 250 किलोमीटर एक बैलिस्टिक प्रक्षेपास्त्र। और चलते हैं, पृथ्वी का प्रथम परीक्षण 25 फरवरी 1988 को चांदीपुर अंतरिक्ष अंतरिम परीक्षण केंद्र से किया गया था, जो कि बहुत अच्छा प्रश्न है ये वाला, याद रखें, आप लोग देख पा रहे हैं। और जैसे कि त्रिशूल कम दूरी की जमीन से हवा में मार करने वाला एक मारक क्षमता है, जो कि 9 किलोमीटर प्रक्षेपास्त्र है। और त्रिशूल का पहला सफल परीक्षण 5 जून उन्नीस सौ नवासी को किया गया था।
और नाग का एक टैंक रोधी है जो कि प्रक्षेपास्त्र मारक क्षमता चार किलोमीटर है। और डीआरडीओ से बनने वाले प्रश्न बनते हैं। अच्छा, तेजस जो कि विमान, तेजस एक निर्मित प्रथम हल्का लड़ाकू विमान है, हल्का लड़ाकू विमान है। प्रथम चालक रहित भारतीय विमान लक्ष्य एक है। और निशांत स्वदेशी तकनीक से निर्मित पायलट रहित एक परीक्षण विमान है। ब्रह्मोस एक अति स्वनकुंज प्रक्षेपास्त्र सुपरसोनिक क्रूज मिसाइल है एक ब्रह्मोस। ब्रह्मोस क्या है? मिसाइल है, ठीक है। अब ब्रह्मोस मुख्यतः एक पोतनाशक प्रक्षेपास्त्र भी है। तो दोस्तों याद हुआ होगा हमने कम समय में कितना क्वेश्चन कवर किया, बहुत बहुत चौदह पंद्रह मिनट क्वेश्चन बना हुआ है वीडियो और बहुत क्वेश्चन कंप्लीट किए। तो याद रखें और अक्सर एग्जाम में पूछ लिया जाता है। और ख़ास तौर से रेलवे, रेलवे में देखिए, रेलवे के लिए बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। देखिए देख पा रहे होंगे रेलवे सामान्य अध्ययन क्वेश्चन है ये। तो हम लोग बस रखते हैं, फिर नेक्स्ट वीडियो में बात करते हैं।